लगभग आठ साल पहले एक नई पॉलिटिकल पार्टी ने जन्म लिया। 2014 के दिल्ली विधानसभा इलेक्शंस में एक बड़ी फोर्स बनकर उभरी और 2019 में भी एक बड़ी वापसी की। हमने देखा कि पंजाब के 2022 के विधानसभा इलेक्शंस में एक ज़बरदस्त जीत के साथ उन्होंने पंजाब का डंका संभाला और हमने ये भी देखा कि इस पंजाब की जीत का असर Jammu Kashmir पे पड़ा, जहां बहुत बड़े बड़े नामों ने Aam Aadmi Party का हाथ थामा और इनमें एक बड़ा नाम Taranjeet Singh जी का भी है, जिन्हें लोग Tony के नाम से भी जानते हैं। तो आइए करते हैं इनसे एक खास मुलाकात। तो Taranjeet Singh जी, अ, जम-, JK news today में आपका स्वागत है।
शुक्रिया।
तो सर, मेरा पहला सवाल आपसे यही रहेगा जो सब लोग जानना भी चाहते हैं, Aam Aadmi Party ही क्यों?
देखिए, Aam Aadmi Party इसलिए कि जुमलों से सरकार चंग, तंग आ चुकी है, बीजेपी के झूठ से तंग आ चुकी है ये सर, आवाम। और अगर आप ज़रा गौर से देखें तो पहले कांग्रेस हिंदू सिख करके अपनी सियासी राजनीतियाँ सेकती थी और अपनी कुर्सी पक्की करती थी, और अब बीजेपी आई तो ये हिंदू मुस्लिम करके अपनी सियासी रोटियां सेकने लगी और अपनी कुर्सी पक्की कर रही है। काम करने के बजाय करप्शन में दोनों का नाम है। आज आप देखें बड़े-बड़े स्कैम निकल रहे हैं, उनके पुराने के स्कैम इन्होंने निकाले, कांग्रेस इनके स्कैम निकाल रही है। और इसी बीच में जैसे आपने कहा, जन्म लेती है Aam Aadmi Party. एक आंदोलन से निकलता है एक व्यक्ति, श्री अरविंद केजरीवाल, और वो पहले तो कोशिश करता है कि बाहर बैठ के ये गंदगी को साफ किया जाए, लेकिन जब तक गंदे तालाब में घुसेंगे नहीं, और जिसको हम politics कहते हैं, जब तक उसमें अच्छे लोग नहीं आएंगे ये साफ नहीं होगा। बाहर बैठ के राइटअप लिखना, बात करना और, अ, सुझाव देना अलग बात है, जब तक बीच में कूद के उसको सफाई ना की जाए। तो फिर उन्होंने ये गवारा समझा कि भाई लोगों से पूछा, दिल्ली के लोगों से, और उन्होंने एक Aam Aadmi Party का गठन हुआ और, अ, आगे की तो अब, अब बताने की बात ही नहीं है। अब अरविंद केजरीवाल जी की जो, अ, मैं समझता हूँ कि लहर जो हिंदुस्तान भर में चल रही है वो अनप्रेसिडेंटेड है। और स्पेशली आफ्टर पंजाब इलेक्शंस, जब वो पंजाब इलेक्शन जीते तो उनको, अ, लोगों को ये एक भरोसा जागा कि ये अब एक नेशनल पार्टी के रूप में उभर आई है।
सर, अ, तो सर, Aam Aadmi Party आपने ज्वाइन की एक विजन के साथ, तो Jammu Kashmir को लेके Aam Aadmi Party का क्या विजन है?
Jammu Kashmir को लेकर विजन बड़ा साफ है और स्पष्ट है। ये मैं लोगों को बताना चाहता हूँ कि वो इसलिए क्योंकि Jammu Kashmir में तो आप ये समझ लें कि एक प्रयोगशाला बना के रख दिया Jammu को, हमारी रियासत को इन्होंने स्टेट का दर्जा छीन के, हल होता ये है कि यूटी को स्टेट बनाया जाता है, लेकिन सत्तर सालों में उल्टी गंगा बह गई। इन्होंने स्टेट को यूटी बना के और हमारे जिस भारतवर्ष में Jammu Kashmir को उसका ताज कहा जाता था, उस ताज का मलियामेट कर दिया। और हमारे जो महाराजाओं ने ये जो अर्न किया था, ये भाई ये ताज है पूरे हिंदुस्तान का, उस ताज को इन्होंने तोड़ के रख दिया। हम मांग करते हैं कि ये हमारा स्टेट का, रियासत का दर्जा तो वापस कर दे, क्योंकि ये तो प्रधानमंत्री ने वादा किया था, लाल किले से भी वादा किया, अमित शाह जी ने on the floor of the house parliament में बोला कि जी जैसे ही हालात सामान्य होंगे हम वापस कर देंगे। हालात सामान्य हुए, आपने चुनाव करा दिए पंचायतों के, फिर डीडीसी के, लेकिन आप हमारा दर्जा वापस नहीं कर रहे हो। वो इसलिए नहीं कर पा रहे हैं, इनको मालूम है कि ये इलेक्शन में नहीं जीतेंगे, तो हमारा किसी ना किसी तरह इनमें दखल रहे। आज बीजेपी जो है पूरी तरह से फेल हो चुकी पार्टी है। आज हमारे जो हमारा जो जो हमारा जो पूरा खाका है जो हमने बनाया लोगों के लिए, उसको कॉपी कर रही है। हम कह रहे हैं फ्री बिजली, तो रविंद्र रैना भी कहता है फ्री बिजली, तो आप पहले यूपी में करो ना फ्री बिजली।
तो सर ये तो आपने बहुत बड़ी बात की। अ, अब मैं Aam Aadmi Party के लिए भी जानना चाहता हूँ कि grass root लेवल पे, क्योंकि अब Aam Aadmi Party बहुत सारे लोग Jammu Kashmir में ज्वाइन कर रहे हैं, तो grass root लेवल पे Aam Aadmi Party Jammu Kashmir में क्या करने वाली है?
देखिए, grass root लेवल की बात कर रहे हैं, हम तो है ही ग्रास रूटर, तो और हमारी पार्टी भी grass root की लेवल की ही सोचती है। अब अच्छी साफ पीने का पानी, आप किसकी बात करेंगे? जो जो रईस है उसको तो पहले ही पी रहा है, वो तो फिल्टर लगे हैं, जहाँ से पानी आ रहा है वहाँ भी फिल्टर लगा है, घर के अंदर भी लगा है, और बाद में वो वो तीन बार फिल्टर करके पी रहा है। ठीक है, साफ पीने का पानी किसको चाहिए? गरीब, grass root के ऊपर जो रहता है। ठीक है, छत किसको चाहिए? उसको चाहिए। Grass root लेवल पे हम देंगे साफ पानी, Aam Aadmi Party देगी साफ पानी पीने के लिए, Aam Aadmi Party बिजली देगी ट्वेंटी चौबीस घंटे के लिए। और यहाँ हम सरकार बनाएंगे Jammu Kashmir के अंदर। आप देखते रहना, Kashmir में एक अलग तरह से इनकलाब आया हुआ है। आने वाले हमें दावत आ रही है वहाँ से, हम, हम तो ईद का इंतज़ार कर रहे थे, और मैं सभी दर्शकों को ईद भी मुबारक करता हूँ। और आ, जो परशुराम जयंती जी हुई है, भगवान परशुराम जी की जयंती, उसकी भी मुबारकबाद है लोगों को। और बस ईद का इंतज़ार कर रहे थे कि ईद ख़त्म हो तो उसके बाद हमने Kashmir का जो हमें बुलावा आ रहा है वहाँ देखते हैं। वही कुछ लोग आ, कह रहे हैं कि हमें ज्वाइन करना है, और वो भी बड़े चेहरे हैं, ज्वाइन करने के लिए तैयार हैं। तो मैं इसलिए कह रहा हूँ कि एक इनकलाब है ये। Aam Aadmi Party एक नई सोच के साथ एक नया इनकलाब है, ना ही सिर्फ Jammu के लिए पर पूरे देश भर के लिए। और मैं आपको बताऊं, अगर मोदी जी की लहर चली थी तो केजरीवाल जी की एक सुनामी चल रही है।
सर, आपने अभी इलेक्शंस की बात की, तो मेरा एक सवाल इलेक्शन से रिलेटेड भी है आपसे कि आने वाले समय में जब भी Jammu Kashmir में इलेक्शंस होंगे तो Aam Aadmi Party की कितनी संभावना है आने की और कितने सीटों पे इलेक्शन लड़ेगी Aam Aadmi Party?
नब्बे की नब्बे सीटें लड़ेंगी और नब्बे की नब्बे जीतने की कोशिश रहेगी, जैसे हमने पहले हर जगह किया ऐसा ही हमारा है। और पूरा दमखम के साथ, पूरे जोर के साथ जो है पार्टी इलेक्शन लड़ेगी।
सर, आपने Kashmir की भी बात की, यहाँ पर आपने कहा कि कुछ लोग जो है बड़े नाम जुड़ना चाहते हैं Aam Aadmi Party के साथ, तो एक सवाल आपका ये भी था मेरा आपसे कि कोई मुश्किलें आएंगी Aam Aadmi Party को Kashmir में ग्रास ग्रास रूट लेवल पे अपने पूरे एडमिनिस्ट्रेशन चलाने में?
कोई मुश्किल नहीं आएगी हमको, क्योंकि गरीब दिल्ली का हो, गरीब पंजाब का हो, गरीब Jammu Kashmir का हो, गरीब पूरे हिंदुस्तान का हो, उसकी एक जैसी ज़रूरतें हैं और एक जैसी उसकी आकांक्षाएं हैं और वो उतने में खुश है। उसको चाहिए अच्छा स्कूल जो केजरीवाल जी ने बना के दिया, एक अच्छा मोहल्ला क्लिनिक जिसमें सारी फैसिलिटीज़ मिलती हैं। आपके तीन सौ के करीब टेस्ट होते हैं बॉडीज़ के, सारे के सारे फ्री हैं। Aam Aadmi Party को अब आने वाली सरकार में कोई नहीं रोक सकता। Aam Aadmi Party की सरकार बनेगी इस Jammu Kashmir के अंदर और एक मजबूत सरकार बनेगी और मेजॉरिटी वाली सरकार बनेगी, ये हम आपको यकीन दिलाते हैं।
सर, एक सवाल इससे जुड़ता भी है मेरा आपसे कि अगर Aam Aadmi Party जो है उसको सरकार बनाने के लिए कोलेशन की ज़रूरत पड़ी Jammu Kashmir में, तो किसी और पार्टी के साथ कोलेशन की जा सकती है?
<laughs> ये फैसले हैं पार्टी की हाईकमान के, जहां चलना है वहां का डेकोरम मानना है। जो पार्टी की लीडरशिप फैसला करेगी, अगर हम दिल्ली के अंदर ठोकर मार सकते हैं सरकार को कोलिशन के लिए, तो हम यहाँ भी मार देंगे। लाएंगे तो अपनी लाएंगे, मेजॉरिटी की सरकार लाएंगे और आपको यकीन रखें हमें कोलिशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
सर, आखिरी सवाल मेरा आपसे यही रहेगा कि जो सीनियर लीडरशिप है पार्टी की, Aam Aadmi Party की, उसमें केजरीवाल जी या मनीष सिसोदिया जी Jammu के दौरे पे या Jammu Kashmir के दौरे पे कब आएंगे?
देखें, अभी हमारा ज्वाइनिंग्स चल रही हैं grass root लेवल पे, काफ़ी लोग ज्वाइन कर रहे हैं और अभी ईद ख़त्म हुई है तो ईद के बाद हमें Kashmir में भी जाना है, बहुत सारे लोगों को ज्वाइन कराना है। तो उसके बाद जब हम मुनासिब समझेंगे कि भाई हम तैयार हो गए हैं तो फिर हम उनको आने में दिक्कत नहीं है, अलबत्ता थोड़ा सा वो व्यस्त है हिमाचल में और गुजरात में, क्योंकि वहाँ पे इलेक्शंस हमसे पहले हैं तो वहाँ व्यस्त उनकी थोड़ी सी व्यवस्था है। तो बाकी हम जब चाहें, जब हम न्योता देंगे वो आने को तैयार हैं।